बड़े ही निष्ठावान तरीके से और बड़े ईमानदारी से काम करने में लगे हुए हैं। किसी प्रकार की कोई भ्रांति नहीं है इसमें।
तो ये थे हमारे साथ। दोस्तों नमस्कार, प्रणाम, जय हिंद, जोहार। मैं हूं राजेश पांडे और आप देख रहे हैं आपका अपना चैनल Munaadi Chaupal। तो दोस्तों आज Munaadi Chaupal में हमारे साथ हैं हॉट सीट कुनकुरी के प्रभारी हीरू राम निकुंज। किस तरह की तैयारी चल रही है कांग्रेस की, कार्यकर्ता किस तरह से काम कर रहे हैं, किस मोटिव पे काम हो रहा है, किन मुद्दों को लेकर गांव में जा रहे हैं, कई सारे सवाल हैं। तो इस सारे सवालों का जवाब देने के आज हमारे साथ मौजूद हैं चौपाल में हीरू राम निकुंज जी। निकुंज जी, आपका स्वागत है Munaadi Chaupal में।
धन्यवाद पांडे जी।
ये कुनकुरी को हॉट सीट कहा जा रहा है क्योंकि एक तरफ यूडी मिंज, जिनको एक फायर ब्रांड विधायक बोला जाता है, और दूसरी तरफ भाजपा का एक बड़ा चेहरा है, एक आदिवासी चेहरा, कई बार के बीजेपी के अध्यक्ष, पूर्व केंद्रीय मंत्री, एक बड़ी ताकत कांग्रेस के अपोज में है। किस तरह से लेती है कांग्रेस?
देखिए, कुनकुरी सीट हॉट सीट कहा जाता है, परंतु हमारा कांग्रेस पार्टी का जो तैयारी है, हमारा जो घोषणा पत्र है और जो माननीय भूपेश बघेल का जो योजना है, पूरे छत्तीसगढ़ में किसानों सहित मजदूरों, महिला स्वयं समूह की बहनों के लिए, विद्यार्थियों के लिए, बेरोजगारों के लिए तमाम प्रकार की योजनाएँ लेके आए हैं और पूरे छत्तीसगढ़ में इन योजनाओं का लाभ लिया जा रहा है। हम कुनकुरी सीट को भी उतने ही महत्वपूर्ण मानते हैं एक हॉट सीट के रूप में, और हमारे कुनकुरी विधानसभा के जो कार्यकर्ता हैं और पदाधिकारी हैं, उनका जोश और जज्बा और उनका कार्य करने की शैली बता रहा है कि हम कुनकुरी सीट अच्छे मतों से जीते।
आप कह रहे हैं कि कार्यकर्ताओं में काफ़ी जोश है और खबरें आ रही है कि कार्यकर्ता घरों से बाहर नहीं निकल रहे हैं, मतलब प्रचार में काफ़ी पीछे चल रही है कांग्रेस।
जी नहीं, मैं कुनकुरी विधानसभा का प्रभारी होने के नाते मैं तमाम बूथ में और जो हमारा चुनाव कार्यालय खुला है उन सभी क्षेत्रों में दौरा किया है हमने। हमारे कार्यकर्ता पूरे तन मन धन से लगे हुए हैं।
लेकिन हम लेकिन हम भी कई जगह मतलब हम भी कई गांव का दौरा किए और वहां जाकर देखे कि भाजपा प्रचार में काफ़ी आगे निकल रही है, लेकिन अभी तक कई सारे ऐसे गांव हैं जहां तक जहां पर अभी तक कांग्रेस झंडे तक नहीं पहुंच पाए, बैनर तक नहीं पहुंच पाए।
हमारे कांग्रेस पार्टी के लोग के मन में बसा हुआ है हालाँकि
मतलब बैनर पोस्टर ज़्यादा मायने नहीं रखता है।
जी नहीं, बैनर पोस्टर भी बट रहे हैं और बैनर पोस्टर लग भी रहे हैं, झंडे भी लगे हैं और अभी अभी शुरू हुआ है। अभी बचे हुए दिनों में सारे तरफ हमारे झंडे, बैनर पोस्टर भी पट जाएँगे और लोगों को पूरी तरह से रिचार्ज भी कर दिया जाएगा और चुनाव के लिए पूरी तरह से तैयार हो जाएँगे।
रिचार्ज कब करेंगे सर? मात्र पंद्रह दिन समय बचा है, चौदह दिन समय बचा है।
देखिए, पूरे पाँच साल हमारे कार्यकर्ता रिचार्ज हुए हैं, उनको सिर्फ जा कर के उनके साथ बैठने बोलने का जो सतत कार्यक्रम चल रहा है और अभी भी हमारे कार्यकर्ता अंदरूनी तौर पर निकल निकल के काम कर रहे हैं और हम पूरी आश्वस्त हैं कि हमारा कुनकुरी विधानसभा हम
हीरूराम निकुंज जी, आप काफ़ी सीनियर नेता हैं और आपको पता है कि चुनाव में काफ़ी मतलब गंभीरता के साथ चुनाव लड़ा जाता है, लेकिन देखा जा रहा है खास चीज़ें जो सामने आ रही है, मीडिया में सामने आ रही है, सोशल मीडिया में सामने आ रही है कि पार्टी के सीनियर लोगों को दरकिनार कर दिया गया है और पार्टी के सीनियर लोग मतलब हैं ही नहीं प्रचार में।
ऐसा नहीं है। मैं
मैं आपको बताना चाहूँगा कि जैसे मुरारी लाल अग्रवाल हुए, एक सीनियर नेता हैं, एक गज्जू जैन हुए, वो भी सीनियर नेता हैं, पवन अग्रवाल, जिनके नेतृत्व में तीन तीन बार विधानसभा मतलब तीनों सीट कांग्रेस ने जीता है, हैं, वो नक्शे से गायब है।
ये कल की बात है, कल कुनकुरी नगर पंचायत क्षेत्र के 12 बूथ का मीटिंग हमने लिया था, जिसमें आदरणीय पवन अग्रवाल जी, आदरणीय गजेंद्र जैन जी, आदरणीय मुरारी लाल अग्रवाल जी और तमाम हमारे वरिष्ठ नेतागण बैठे थे और विचार विमर्श किए और 12 बूथ के जितने भी बूथ अध्यक्ष हैं और जो कार्यकर्ता हैं, हमारे नगर पंचायत के पार्षद हैं, नगर पंचायत अध्यक्ष हैं, सभी लोगों का मीटिंग लिया है और उन्होंने भी इसमें अपनी सहभागिता निभाई है और कल से वो पूरी तरह से इस कार्य में जुटे हुए हैं। और पवन अग्रवाल जी को जो हमारे स्टार प्रचारक हैं, आने वाले स्टार प्रचारकों के लिए कार्यक्रम बनाने और ये करने का समन्वय का भी जिम्मा दिया हुआ है, वो भी अपने काम में लगे हुए हैं और बाकी सभी हमारे सीनियर्स नेता इस विधानसभा को लेकर के चिंतित हैं और अपने काम में लग गए हैं।
एक गाना है ना कि दवा लाते लाते बहुत देर कर दी, बहुत समय नहीं हो गया, लगता है कि ये, ये मतलब ये आखिरी मोमेंट है, तब जाकर के जो जो सीनियर लोग हैं वो, वो मतलब आ रहे हैं चुनाव प्रचार में। देर नहीं होगी लगता है आपको?
नहीं, अभी तो शुरू हुआ है, ऐसा नहीं है कि भाजपा का भी बहुत ज़्यादा प्रचार प्रसार हो, मैं स्वयं देख रहा हूँ।
बात प्रचार प्रसार की नहीं है, बात सीनियर नेताओं की है।
मैंने कहा ना कि सीनियर नेता सभी इसमें सहयोग दे रहे हैं और उन लोग के आशीर्वाद से ही हम ये विधानसभा जीतने वाले हैं।
हम कुनकुरी विधानसभा की बात करते हैं तो कुनकुरी विधानसभा को काफ़ी पोलराइज सीट माना जाता है, मतलब यहाँ मतलब मतों का ध्रुवीकरण होता है। इस बार क्या लगता है?
देखिए, कांग्रेस पार्टी सर्वधर्म समभाव वासुदेव कुटुंब के आधार पर चलती है। यहाँ पर सभी जाति समाज के लोगों को विकास के रास्ते पर ले जाने का कार्यक्रम शुरू हुआ है और वो सभी हमारे कांग्रेस पार्टी से प्रभावित हैं। हम अच्छे मतों से जीतने वाले हैं।
आम आदमी पार्टी ने एंट्री मारी है इस बार और कह, कहते हैं कि जो कांग्रेस के कोर वोटर्स हैं उन पर आम आदमी पार्टी की खासी नज़र है और भारी संख्या में लोग उस लोग सदस्य बना रहे हैं उनको।
देखिए, जनता समझदार है, विकास को समझती है और जो विकास करने वाला पार्टी है, अच्छा सरकार चला सकती है और योजनाओं का लाभ दे सकती है, उन्हीं के ऊपर उनका भरोसा है। ये बरगलाने वाली बात है कि आम आदमी पार्टी का यहाँ वर्चस्व है। मैंने तो इस पूरे क्षेत्र में दौरा किया, कहीं भी कुछ आम आदमी पार्टी का कुछ दिखाई नहीं देता।
यही तो कहा जा रहा है कि अंदर अंदर बहुत आ, काम कर रही है। क्या मतलब आपको लगता नहीं है कि आम आदमी पार्टी प्रभाव डालेगी इस बार?
नहीं, किसी प्रकार का कोई प्रभाव नहीं पड़ेगा। कांग्रेस अपने रास्ते पे चल रही है और कांग्रेस का बहुत अच्छा कार्यक्रम चल रहा है और पूरे चुनाव प्रचार बड़े जोश।
राम जी, कहा जा रहा है कि कांग्रेस के जो कोर वोटर्स होते हैं, ईसाई कम्युनिटी हुए, जो जिनको मतलब हार्डकोर माना जाता है उनको मतलब वोटर्स हैं, वही नाराज़ हैं क्योंकि कांग्रेस के जो विधायकों ने सनातनी चोला ओढ़ लिया।
मैंने ईसाई जो हमारे नेतागण हैं, पदाधिकारीगण हैं, सभी से मुलाकात की है। किसी प्रकार का कोई मतभेद नहीं है। वो पार्टी के प्रति बड़े ही निष्ठावान तरीके से और बड़े ईमानदारी से काम करने में लगे हुए हैं। किसी प्रकार की कोई भ्रांति नहीं है इसमें।
तो ये थे हमारे साथ हीरो राम निकुंज, जिनका कहना यह है कि जो सारी बातें सोशल मीडिया में आ रही हैं वो हवाई बातें हैं, ज़मीनी बात कुछ और है और हकीकत यह है कि किसी को भी दरकिनार नहीं किया गया। सारे के सारे लोग कांग्रेस के लिए काम कर रहे हैं और कांग्रेस इस बार फिर से यहाँ पर जीतेगी। बहरहाल आगे क्या होता है ये तो आगे देखने वाली बात होगी। तब तक के लिए बने रहिए हमारे साथ, देखते रहिए आपका अपना चैनल Munaadi Chaupal और पढ़ते रहिए Munadi dot com, the voice of voiceless, Rajesh Pandey के साथ। नमस्कार।